नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों आज जो है पोस्ट कोड नौ सौ चौहत्तर यानी कि 974 पोस्ट कोड का आज एग्ज़ाम था। तो दोस्तों अभी एक हफ्ते के बाद आपका एच पी सेक्टर्स क्लर्क का एग्ज़ाम होना है और उसके बाद आपका जियो आई टी का आपका एग्ज़ाम होना है। तो दोस्तों आप इस जीके से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बार आपका जो जीके है वो किस लेवल की पूछी जा रही है। तो कल आपका जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें थोड़ी हाई लेवल की जो है यहाँ पे जीके आई थी। तो आज जो है हम आपके साथ डिस्कस करेंगे पोस्ट कोड नौ सौ चौहत्तर जो कि आपका इलेक्ट्रीशियन का आपका जो एग्ज़ाम था। तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने 51, तो आप देख सकते हैं 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की कुल जनसंख्या थी। तो दोस्तों कितनी जनसंख्या थी? तो ऑप्शन जो है आपका ए इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, रत्नापुर धर धार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों इसका option number A Bilaspur right हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर आपका 53, टुंडहा वन्यजीव अभयारण्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर डी चंबा यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत टाइम ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछा जाता है कि जो गसोता मेला है वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? तो दोस्तों इंपॉर्टेंट है सी हमीरपुर, इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, डल झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो Kangra, option number A, option number A बिल्कुल आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर आपका 56, बसपा घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो बसपा घाटी आपकी किन्नौर, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, प्रसिद्ध व्यक्ति लाल चंद प्रार्थी हिमाचल प्रदेश के किस जिले से रहने वाले थे? तो दोस्तों इसका आंसर की बात करें दोस्तों ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका बी कुल्लू यहाँ पे बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, उच्चतम श्रेणी का कोयला जिसकी सतह चमकती है उसमें उच्चतम उष्णीय मान होता है। तो दोस्तों इसके राइट आंसर की बात करें तो आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर आपका 69, कौन सा उत्तम परमाणु ईंधन है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा, आपका डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर आपका 70, तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 70 की बात करें तो क्वेश्चन आपके सामने है, गोज और लिंट बनाने के लिए सामान्यतः किस तंतु की प्राथमिकता दी जाती है? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी रेयॉन यहाँ पे बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर आपका 71, साबुनीकरण में चर्बी और तेल का जल अपघटन किसके द्वारा होता है? तो दोस्तों option number D caustic soda यहाँ पे बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर आपका 72, रेलवे लाइनों में फिश प्लेटों का उपयोग किसके लिए होता है? तो दोस्तों यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी रे, दो रेलों को जोड़ने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर आपका 73, लार किसके पाचन में सहायता करती है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर डी स्टार्च इसका बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्न में से क्या रक्तचाप से संबंधित है? तो दोस्तों राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, फनी बोन क्या है? तो फनी बोन आपकी एक तंत्रिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, ब्यास नदी का वैदिक नाम है। तो दोस्तों ब्यास नदी का वैदिक नाम आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, सुकेत राजशाही की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो दोस्तों ऑप्शन की बात करें राइट की तो वीर सेन ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, लॉर्ड मेयो ने शिमला की यात्रा किस वर्ष की? तो ऑप्शन नंबर सी 1871 एडी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर आपका 61, हिमाचल प्रदेश के किस वर्ष में केंद्र शासित प्रदेश बना? तो कब बना था आपका? तो ऑप्शन नंबर ए 1956 यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, हिमाचल प्रदेश के प्रथम राज्यपाल थे तो कौन थे? तो S Chakraborty, option number A बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पार्वती थ्री पन बिजली योजना का कार्यान्वयन एजेंसी कौन थी? तो दोस्तों ऑप्शन की बात करें तो NHPC option number A बिल्कुल यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा हवाई अड्डा कौन सा था? तो दोस्तों जो आपका कल क्वेश्चन आपका पेपर हुआ है उसमें भी आपका ये क्वेश्चन पूछा गया था कि गग्गल से कांगड़ा जो है नाम कब बदला था, वो भी जो है कल जो आपका एग्जाम होता है उसमें पूछा गया था। तो आज आप देख सकते हैं कि सबसे बड़ा हवाई अड्डा पूछा गया है हिमाचल प्रदेश का, तो गग्गल, गग्गल यहाँ पे बिल्कुल आपका कांगड़ा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर 65, उन्नीस सौ सतासी एडी में परशुराम पुरस्कार पाने वाली प्रथम व्यक्ति कौन था? 65 option number A Suman Rawat यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बालों की सेटिंग के लिए ब्यूटी पार्लरों में क्या उपयोग किया जाता है? तो सल्फर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, चुंबक बनाने के लिए अयस्क का उपयोग किया जाता है, तो एल्निको ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से आपके जो जीके है, हिस्ट्री है, हिस्ट्री के यहाँ पे क्वेश्चन पूछे गए हैं। सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन आप दे सकते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता कहाँ तक फैली थी? तो option number C Sindh, Punjab, Jammu and Kashmir, Uttar Pradesh, Rajasthan और गुजरात, यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 77, पुराणों में क्या है? तो क्या था आपका ऑप्शन नंबर बी ब्रह्मांड और जीवन के रहस्यों पर विचार। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, शक काल किसके द्वारा स्थापित किया गया? तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट हो जाएगा, कनिष्क इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें आपका क्वेश्चन नंबर 79, रामानुज ने किसकी शिक्षा दी? तो राइट आंसर की बात करें क्वेश्चन नंबर 79 की, ए बिल्कुल राइट हो जाएगा, द्वैत इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर का 80, बहादुर शाह को देश निकाला देकर अंग्रेजों ने कहाँ भेजा? तो रंगून, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट हो जाएगा आपका, भोंसले और इंदौर यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर आपका 82, अकबर के काल में सामान्यतः कौन सा कच्चा माल उपयोग किया जाता था? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर सी लाल पत्थर बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अशोक के अभिलेख किस लिपि में लिखे गए हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर डी ब्राह्मी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, महान विद्वान बाणभट्ट किसके काल के दौरान थे? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हर्षा इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, चीनी तीर्थयात्री फाह्यान कब भारत आया? तो पांचवीं शताब्दी, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर आपका 86, भारत में जाति व्यवस्था किस काल से मानी जा सकती है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 87 की, तो आप क्वेश्चन दे सकते हैं। इसकी राइट आंसर की बात करें तो option number C Annie Besant इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, जम्मू एंड कश्मीर और हैदराबाद के अलावा भारतीय राज्यों का एकीकरण कब पूर्ण हुआ था? तो दोस्तों राइट आंसर की बात करें तो इसका आपका ऑप्शन नंबर सी नंबर 49 यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये आपका आज का जीके का सेक्शन था। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको पूरा यहाँ पे क्वेश्चन पर सॉल्व करवाऊँ तो आप प्लीज़ कमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों और जितने भी अब आगे एग्जाम होंगे तो आपको जो है क्वेश्चन पेपर की इस चैनल पे वीडियो मिल जाएगी, तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि जैसे ही नेक्स्ट वीडियो आए वो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद फ्रेंड्स।